The internet is full of bro science, fake knowledge, half information or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
सो नमस्कार, एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है कोरोना वायरस के इस सीरीज में, जिसमें आज हम आपको बताएंगे कि किन लोगों को रिस्क ज़्यादा है और अगर आपको रिस्क है तो आपको क्या करना है। दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं doctor education. Thank you so much for joining. तो कोरोना वायरस एक कोविड-19 कोरोना वायरस एक ऐसी बीमारी है जिसका फैलने का रिस्क बहुत ज़्यादा है। ये फ्लू से ज़्यादा खतरनाक है, लेकिन हर पेशेंट जिसको होगा वो उसकी जान नहीं जाती। जैसा हमने कहा, इसकी जान लेने की जो परसेंटेज है ये 1 to 3% है, लेकिन जो High risk ग्रुप है, High risk ग्रुप में इसकी जो डेथ रेट है, जान लेने की क्षमता है, ये 10 से 15% तक बढ़ जाती है। सो इसीलिए इन लोगों को ज़्यादा एहतियात बरतनी है, इन लोगों को ज़्यादा ध्यान रखना है जो High risk ग्रुप में आते हैं ना। What is this high risk group? See, there are some people जो कि जिनको रिस्क है because उनको ऑलरेडी सीरियस बीमारियां हैं, तो ऑलरेडी होने वाली सीरियस या क्रोनिक बीमारियों के साथ कोरोना वायरस का इन्फेक्शन जोरदार झटका दे सकता है। फ्लू का इन्फेक्शन, स्वाइन फ्लू भी सिमिलर बीमारी कर सकता है, लेकिन कोरोना वायरस इस समय ज़्यादा फैल रहा है तो उससे बचना ज़्यादा ज़रूरी है। जिन लोगों को ऐसी प्रॉब्लम्स हैं, क्रोनिक बीमारियां, हम अभी बताएंगे कौन सी, उनको स्पेशल प्रिकॉशंस लेने होते हैं और अपने आप को प्रोटेक्शन के साथ अपने डॉक्टर से कांस्टेंट टच में रहना भी बहुत ज़रूरी है। और बहुत ज़रूरी है कि वो अपने लोकल गवर्नमेंट की एडवाइस माने। वहाँ की गवर्नमेंट ने आपके बचाव के लिए जो भी आदेश दिया हुआ है, आदेश दिया है कि ऐसे करो वैसे करो, उसको ज़रूर करना है, राइट। अगर आप इनमें से किसी High risk ग्रुप में हैं तो डरने की कोई बात नहीं है, सिर्फ आपको थोड़ा सा खबरदार रहना, सतर्क रहना है और आप ठीक रह सकते हो। बहुत अच्छे 90-95% चांस है आप ठीक रह सकते हो। 5 से 10% चांस है जो आपको खतरा हो सकता है अगर इन्फेक्शन हो भी गया तो। अव्वल तो इन्फेक्शन नहीं होने देना सबसे जरूरी है। सो कौन से ऐसे High risk ग्रुप हैं? Number 1 high risk group is ऐसे लोग जिनकी उम्र 60 से ज्यादा है, 60 प्लस एज। 70 प्लस वाले कुछ ज्यादा वल्नरेबल हो जाते हैं। 70 प्लस वालों का डेथ रेट 10 से 15% तक, 10% मान के चलिए। 60 प्लस में डेथ रेट थोड़ा बढ़ जाता है बीच में, लेकिन डेथ रेट का मतलब है आपको खतरनाक सीरियस बीमारी होने के चांस, राइट। ये हो गया सबसे पहला उम्र।
सेकेंड रिस्क फैक्टर जो है वो है कोई भी लॉन्ग टर्म मेडिकल कंडीशन, कोई भी मतलब heart disease, lung disease, diabetes, cancer, दिमाग की CVA, लकवा, पैरालिसिस, किडनी की बीमारी, लिवर की बीमारी, हाई ब्लड प्रेशर, ये सारी बीमारियों में आपको दिक्कत हो सकती है। COPD भी इसी में आएगा। COPD ऐसे लोग जिनका सांस में दिक्कत होती रहती है, ऐसे लोग जिनका इम्यून सिस्टम वीक है, HIV के पेशेंट्स, बहुत ज़्यादा बीमार पेशेंट, बहुत ज़्यादा खून की कमी वाले पेशेंट्स, सेप्सिस में पेशेंट्स, ICU में पेशेंट्स, ऐसे लोगों में दिक्कत हो सकती है। मेडिकल कंडीशन जिसमें आपकी ब्रीदिंग अफेक्ट होती है, चाहे वो कोई भी हो, चाहे आप स्मोकर हो, TB हुआ है, चाहे आपके लंग में इन्फेक्शन पहले हुआ है, सेकेंडरी इन्फेक्शन या बैक्टीरियल प्लस वायरल, तो आपको खतरा बढ़ जाएगा। सो ऐसी कोई भी ब्रीदिंग प्रॉब्लम वाली मेडिकल कंडीशन। दूसरा, जो भी नर्सिंग होम में रहते हैं, जो ज़्यादा लंबे समय तक रहते हैं, इकट्ठे रहते हैं, उन लोगों को ज़्यादा दिक्कत है, रिस्क ज़्यादा है, एक से दूसरा, दूसरे को ज़्यादा, तो उनको प्रिकॉशंस अलग अलग रहना, सोशल आइसोलेशन, सोशल डिस्टेंसिंग और हाथ धोना और बाकी सारे प्रिकॉशंस अपने फॉलो करने ज़रूरी है, जो हमने पहले बहुत बार बता चुके हैं। और कोई भी अगर डिसेबिलिटी केयर यूनिट में है, अंडरलाइंग हेल्थ प्रॉब्लम है, तो उसका स्पेशल ध्यान रखना ज़रूरी है। एक्सट्रीम मेडिकल वर्नरेबिलिटी एक सीरियस कंडीशन है और उनको लिटरली हम ऐसे वर्ड बोलते हैं, उनको ककून में रखो। ककून में रखो मतलब इतना प्रोटेक्ट करके रखो जैसा एक बटरफ्लाई अपने आप को ककून में बंद करके प्रोटेक्ट कर लेती है कि भाई मुझे आगे दुनिया भर से कुछ ज़्यादा नुकसान ना हो। सो अगर आप इन सारे ग्रुप में आते हैं, राइट, अगर इनमें से कोई भी ग्रुप में आते हैं तो फिर it's very important for you to stay home. आपको घर में रहना बहुत ज़रूरी है। आपको ज़रूरी नहीं है अपने आप को सेल्फ आइसोलेट करना कि दुनिया में बात ही नहीं करनी किसी से, देखना ही नहीं किसी को, ऐसा नहीं है। आपको दूरी बनाए रखनी है 1 से 2 मीटर की। आपको हाथ रेगुलर धोते रहना है, आपको मुंह नाक और इस चेहरे को हाथ नहीं लगाना है, खांसी आती है तो बगल में खांसना है, बहुत सबको पता है, right sir, very very important point. और अगर आप में से आप बाहर जाते हो या कहीं ऐसे पब्लिक प्लेस में जाते हो तो मास्क पहनिए, ये बहुत ज़रूरी है। और जो केयर टेकर है इनके, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनका भी यही सारे वैल्यूज़ उनको समझना ज़रूरी है। और जो केयर टेकर है, अगर बीमार पेशेंट की केयर कर रहे हैं तो उनको बिल्कुल डॉक्टरों जितना प्रिकॉशंस लेना है, ग्लव्स भी पहनने हैं, मास्क भी पहनना है, PPE भी पहनना चाहिए अगर पेशेंट है, नोन पेशेंट है, पॉजिटिव पेशेंट है तो। जो लोग इस तरह की प्रॉब्लम से पीड़ित हैं उनके लिए सपोर्ट ग्रुप्स भी हैं ऑनलाइन, और उनके लिए जो हमारी सेवाएं चालू हैं गवर्नमेंट की, 1075 पे कॉल करके मदद भी ले सकते हैं। और आज के डेट में उनको जितनी भी रोज़मर्रा की सामान की ज़रूरत है, ग्रोसरी है, मेडिसिन्स हैं, एसेंशियल आइटम्स हैं, उनकी खुद की एसेंशियल दवाइयों की डिलीवरी भी की जा रही है। उसके लिए आप लोकल अपने गवर्नमेंट पुलिस स्टेशन इन जगहों पे कॉल कर सकते हैं, वो आपकी मदद करेंगे। ये इंसानियत के नाते हर जगह हो रहा है, होगा, ठीक है। अगर नहीं होता है तो आप 1075 पे कॉल करें, वो आपकी मदद करेंगे।
राइट। सो ये इंपॉर्टेंट है। दूसरा याद रखिए, वीक इम्यून सिस्टम अगर आपका है, इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड है। What is immuno compromise? HIV infection होना, कैंसर का ट्रीटमेंट होना, कोई भी ऑटो इम्यून डिजीज होना। जी हाँ, ऑटो इम्यून डिजीज एक तरीके का इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज स्टेट होता है, क्योंकि इम्यून सिस्टम आपका ओवर एक्टिव हो गया है, कॉम्प्रोमाइज हो गया है आज के डेट में। बिल्कुल जैसे पुलिस वाले अगर आप पे हावी हो जाए, आर्मी वाले आप पे हावी हो जाए आपके इलाके में, तो कश्मीर जैसी हालत हो सकती है। That becomes an auto immune disease, over active immune system. वही कंडीशन हो जाती है रूमेटॉइड आर्थराइटिस वाले पेशेंट्स की, ल्यूपस की, इन्फ्लामेटरी बॉवल डिजीज वाले पेशेंट्स की, मल्टीपल स्क्लेरोसिस वाले पेशेंट्स की। तो इन लोगों के बारे में और स्पेशल प्रिकॉशंस लेनी होती है, जिसके बारे में हम बात करेंगे। और organ transplant, bone marrow transplant, ऐसी कोई भी चीज़ अगर आपको पहले हो चुकी है तो भी आपको रिस्क बन जाता है। सो इन सारे लोगों को स्पेशल प्रिकॉशंस लेनी है। कोई भी प्रकार का लंग वायरस, आपकी इम्यून सिस्टम अगर वीक है तो आपको ज़्यादा दिक्कत दे सकता है, इसलिए हर प्रकार के लंग वायरस से बचना ज़रूरी है और आपको अपने आप को फ्लू शॉट्स लेना ज़रूरी है। 60 के ऊपर की उम्र है, डायबिटिक हो तो न्यूमोकोकस वैक्सीन, पल्मो वैक्सीन वो ज़रूरी है, न्यूमोकोकल की वैक्सीन बहुत ज़रूरी है और that is very very important. उसके लिए आप अपने डॉक्टर से बात कर सकते हैं। और कोरोना वायरस के सिम्टम समझने के लिए आप हमारे सारे वीडियोस देखिए, उसमें आपको सिम्टम समझ में आ जाएगा। आस्थमा है अगर तो आपको इंक्रीज्ड रिस्क नहीं है कि आपको जल्दी हो जाएगा, लेकिन अगर आपको होगा तो बीमारी ज़्यादा सीवियर आएगी। इसको ऑलरेडी हमने एक वीडियो में समझा रखा है। सेम गोज फॉर आपका COPD, आपके ट्यूबरक्लोसिस या किसी भी प्रकार की लंग की बीमारी। So that is all. अगर आप स्मोकिंग करते थे तो आज अपने आप को मारने का कोई फ़ायदा नहीं है। जी हाँ, जो हो गया हो गया। आज smoking will increase your risk, that is true. Lung के अंदर जो भी इन्फेक्शन है, जो भी बीमारी है, और अगर लंग में वायरस जाता है तो आपको और ज़्यादा सीरियस बीमारी होगी। और आज से आपने प्रण लेना है कि आगे ज़िंदगी में स्मोकिंग नहीं करेंगे। अगर आप घर बैठे स्मोकिंग कर रहे हैं तो भाई साहब प्लीज़ हाथ जोड़ के विनती है, अपने आप के लिए, अपने बच्चों के लिए सुधर जाइए, बंद करिए इसको। किसी भी प्रकार की कितनी भी बड़ी लत, किसी भी प्रकार का कितना भी बड़ा आपको अगर मन कर रहा है, वो इससे बड़ा नहीं है कि आपको सीरियस बीमारी हो जाए और आप हॉस्पिटल पहुंच जाएं या अनफॉर्चुनेट ऐसा कुछ हो जाए जो आपके परिवार को ज़िंदगी भर भुगतना पड़े। तो कृपया इस मैसेज को बाहर दुनिया भर में पहुंचाएं, खासकर जो लोग ऑलरेडी बीमारियों से ग्रसित हैं या एक बैड लाइफस्टाइल से ग्रसित हैं। Bad lifestyle is equivalent to a chronic disease. So गंदी लाइफस्टाइल मत जिए, अपना एक्सरसाइज करें, सही टाइम पे खाना खाएं, पानी खूब सारा पिए, स्मोकिंग, अल्कोहल, दारू इससे दूर रहें। बहुत ज़रूरी है आपका हंसते रहना, पॉजिटिव रहना और अपने बच्चों के साथ खेलना, एक्सरसाइज करना, योगा करना, मेडिटेशन करना। अपनी इम्यून सिस्टम उसी से स्ट्रांग होती है। याद रखिए, एक गोली या एक किसी ट्रिक से इम्यून सिस्टम स्ट्रांग नहीं होने वाली। या obviously it can help to a very small extent, but the major contribution is this, right. अच्छी नींद, अच्छा आहार, अच्छी एक्सरसाइज और stress free life. Very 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 important. Flu shot should be taken by everyone. 6 महीने की उम्र के ऊपर जितने लोग हैं उनको फ्लू शॉट लेना चाहिए। वो कोरोना वायरस से नहीं बचाता, लेकिन ये डबल इन्फेक्शन से बचाता है। अगर आपको कोरोना वायरस हो जाता है, साथ में फ्लू होता है, साथ में स्वाइन फ्लू होता है, या कोई भी दो इन्फेक्शन एक साथ होते हैं, आपके डेथ रेट डबल या ट्रिपल हो सकते हैं। तो इसीलिए फ्लू शॉट से ले लेना बहुत अच्छा आइडिया है। मैं खुद रेकमेंड करूंगा, मैं खुद ले चुका हूँ। इसमें क्वाड्री फ्लू को नाम की वैक्सीन आ चुकी है, जिसमें 4 प्रकार के वायरसेस के खिलाफ है, इन्फ्लुएंजा ए, इन्फ्लुएंजा बी और स्वाइन फ्लू and H1N1 और H1N3, I think ऐसी कुछ है। So that's all for today. आपको हम बताएंगे अबाउट रूमेटॉइड आर्थराइटिस या ऑटो इम्यून डिजीज के लिए आपको कितना रिस्क है, कैसा रिस्क है, क्या है क्या नहीं है, दवाई लेनी है नहीं है, उन सब के बारे में वीडियो आएगा। अस्थमा के बारे में ऐसा वीडियो ऑलरेडी आ चुका है पहले, सो आप उसको सर्च करके देख सकते हैं। कोई भी वीडियो सर्च करने के लिए टॉपिक, सिर्फ एक टॉपिक को Dr.Education के साथ टाइप करें बाय Dr.Education और सर्च मारें, आपको वो वीडियो मिल जाएगा। मैं हूं doctor Paramjeet, consultant physician cardiologist in Yashoda super speciality hospital, Nehru Nagar, Delhi NCR। आप देख रहे हैं Dr.Education. मेक श्योर कि आप लाइक और शेयर का बटन दबाएं।